परिचय। प्रिया, तुम्हारा स्केल कितना लंबा है? पंद्रह सेंटीमीटर लंबा है मैम। बहुत अच्छा प्रिया। हम्म, तुम्हारा वज़न कितना है रोशन?
ओह, 25 किलोग्राम मैम।
ठीक है। स्नेहा, तुम्हारी बोतल में कितना पानी आता है? करीब एक लीटर मैम। छात्रों, हम अपने दैनिक जीवन में दूरी, द्रव्यमान और आयतन के परिमाण मापने के लिए विभिन्न इकाइयों का प्रयोग करते हैं। आइए इस पाठ मापन में इन इकाइयों के बारे में जानें। आओ सीखें। दूरी, द्रव्यमान और आयतन के परिमाण मापने के लिए प्रयोग होने वाली विभिन्न इकाइयों को जानना। दूरी, द्रव्यमान और आयतन के मानक इकाइयों को बताना। परिमाण को विभिन्न इकाइयों में वर्णित करना। विभिन्न इकाइयों को जोड़ना, घटाना और गुणा करना। रुपए का पैसे में और पैसे का रुपए में विनिमय करना। दूरी मापन की इकाइयाँ। लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई कुछ शब्द हैं जिन्हें दूरी को व्यक्त करने के लिए प्रयोग किया जाता है। नई दिल्ली और चंडीगढ़ के बीच में दूरी 250 किलोमीटर है। छात्रों ने 400 मीटर के दौड़ में भाग लिया। आयत ए बी सी डी की लंबाई 5 सेंटीमीटर है। रबड़ की लंबाई 14 मिलीमीटर है। हमें ज्ञात हुआ कि दूरी मापने के लिए किलोमीटर, मीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर इकाइयों का प्रयोग किया जाता है। इनमें से किलोमीटर सबसे बड़ी इकाई है, जिसका प्रयोग बड़ी दूरियाँ मापने के लिए किया जाता है, जबकि मिलीमीटर सबसे छोटी इकाई है, जिसका प्रयोग बहुत छोटी लंबाई मापने के लिए किया जाता है। दूरी के लिए मानक इकाई है मीटर। इकाइयों में परिवर्तन। दोस्तों, आइए अब एक इकाई में दी गई दूरी को दूसरे इकाई में व्यक्त करना सीखें। एक किलोमीटर में कम की दूरी को मापने के लिए एक किलोमीटर को हज़ार बराबर भागों में बांटा गया है और हर भाग को एक इकाई माना जाता है। इसे मीटर कहते हैं।
हम कह सकते हैं कि एक हज़ार मीटर एक किलोमीटर के बराबर होता है। इसी तरह एक मीटर को सौ बराबर भागों में बांटा गया है और हर भाग को एक इकाई माना जाता है। इसे सेंटीमीटर कहते हैं। अतः एक मीटर सौ सेंटीमीटर के बराबर होता है। बॉक्स में सेंटीमीटर में दी गई दूरी को आप मिलीमीटर में कैसे बदलेंगे? जब एक सेंटीमीटर को दस बराबर भागों में बांटा जाता है तो इसके प्रत्येक भाग को एक मिलीमीटर कहते हैं। इसका अर्थ है कि एक सेंटीमीटर दस मिलीमीटर के बराबर होता है। द्रव्यमान मापने की इकाइयाँ। आप अपनी माँ के साथ सब्ज़ी खरीदने गए होंगे। आपने अपनी माँ को सब्ज़ी वाले से एक किलो बंदगोभी, पाँच किलो आलू, सौ ग्राम हरी मिर्च आदि मांगते ज़रूर सुना होगा। किलोग्राम और ग्राम वस्तुओं का द्रव्यमान मापने की दो इकाइयाँ हैं, जिसमें से किलोग्राम द्रव्यमान की मानक इकाई है। यदि एक किलोग्राम को एक हज़ार भागों में बांट दिया जाए तो एक भाग को एक ग्राम कहेंगे। इसका अर्थ है कि एक किलोग्राम एक हज़ार ग्राम के बराबर होता है। आयतन मापने की इकाइयाँ। आपके घर में रोज कितना दूध आता है? एक लीटर, दो लीटर या ज़्यादा? पानी, दूध, रस इत्यादि तरल पदार्थों की धारिता को लीटर और मिलीलीटर में मापा जाता है। आयतन की मानक इकाई लीटर है। एक लीटर को हज़ार भागों में बांटने से जो भाग मिलता है, उसे एक मिलीलीटर कहते हैं। इसका अर्थ है, एक लीटर एक हज़ार मिलीलीटर के बराबर होता है। दशमलव मापन, जोड़। हम दूरी, द्रव्यमान और आयतन को मापने वाली विभिन्न इकाइयों के बारे में जान चुके हैं। आइए अब सीखें कि विभिन्न इकाइयों में दिए गए परिमाण को कैसे जोड़ें, घटाएँ और गुणा करें। एक दिन रेयान अपने चाचा के साथ चिड़ियाघर गया। पहले 10 किलोमीटर और पाँच मीटर वो लोग बहुत तेज़ी से चले, लेकिन उसके बाद के 8 किलोमीटर और 633 मीटर उन्होंने बहुत समय ले लिया। उन्होंने कुल कितनी दूरी तय की? रेयान और उसके चाचा द्वारा तय की गई कुल दूरी की गणना दोनों दूरियों को जोड़कर की जा सकती है। पहले दो स्तंभ बनाएँ। पहले स्तंभ में किलोमीटर के लिए की मी लिखें और दूसरे स्तंभ में मीटर के लिए मी लिखें। की मी के नीचे दस लिखिए और मी के नीचे पाँच सौ अट्ठानवे लिखिए।
दस के नीचे आठ लिखिए और पाँच सौ अट्ठानवे के नीचे छह सौ तैंतीस लिखिए। अब जोड़िए। पाँच सौ अट्ठानवे और 633 का योग है 1231 मीटर, जो कि एक किलोमीटर 231 मीटर के बराबर है। अतः एक किलोमीटर 18 किलोमीटर में जोड़ दिया गया है। कुल मिलाकर उन्होंने 19 किलोमीटर और 231 मीटर की दूरी तय की। इसी तरह हम विभिन्न इकाइयों में दिए गए परिमाण को जोड़ सकते हैं। दशमलव मापन घटाव। आइए अब दूसरा उदाहरण देखें। एक ट्रक में 538 किलोग्राम और 177 ग्राम अनाज है और दूसरे में 219 किलोग्राम और 538 ग्राम अनाज है। पहले ट्रक में कितना भार ज़्यादा है? हम पहले माप से दूसरे माप को घटाकर पहले ट्रक के अतिरिक्त भार जान सकते हैं। उसी विधि का प्रयोग करें जो हमने जोड़ के लिए करी थी। 538 ग्राम को 177 ग्राम से घटाया नहीं जा सकता। अतः 538 ग्राम से एक किलोग्राम ऋण लिया है। इसे ग्राम में परिवर्तित करके 177 ग्राम से जोड़ दिया तो ये 1177 ग्राम हो गया। 1177 ग्राम से 538 ग्राम घटाने पर छह सौ उनतालीस ग्राम बचा, जबकि 537 किलोग्राम से 219 किलोग्राम को घटाया तो 318 किलोग्राम बचा। अतः पहले ट्रक में 318 किलोग्राम और छह सौ उनतालीस ग्राम अतिरिक्त भार है। दशमलव मापन गुणन। गुणन। राज के परिवार में प्रतिदिन दो लीटर और 500 मिलीलीटर दूध की खपत है। इस परिवार द्वारा 14 दिन में कितने दूध की खपत कर ली जाएगी? दो लीटर और 500 मिलीलीटर को 14 से गुना करने पर हमें 28 लीटर और 7000 मिलीलीटर प्राप्त हुआ। क्योंकि हजार मिलीलीटर एक लीटर के बराबर होता है, इसलिए 7000 मिलीलीटर सात लीटर के बराबर हुआ। इस सात लीटर को 28 लीटर में जोड़ें। अतः 14 दिनों में राज का परिवार 35 लीटर दूध की खपत करेगा। रुपया पैसा।
राहुल ने एक रुपए में एक टॉफी खरीदी। आप इस रुपए को पैसे में कैसे बदलेंगे? सौ पैसे से एक रुपया बनता है। इस प्रकार 150 पैसे 150 बटा सौ रुपए के बराबर हुआ। ये डेढ़ रुपए हुआ। अतः हम पैसे को रुपए में बदलने के लिए उसको सौ से भाग देते हैं। एक दशमलव पचहत्तर रुपए को आप पैसे में कैसे बदलेंगे? एक दशमलव पचहत्तर को सौ से गुणा करके हमें एक सौ पचहत्तर प्राप्त होते हैं। हमने क्या चर्चा की? दूरी मापने के लिए किलोमीटर, मीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर इकाइयों का प्रयोग किया जाता है। इनमें से मीटर दूरी मापने की मानक इकाई है। किलोग्राम और ग्राम वस्तुओं के द्रव्यमान मापने की दो इकाइयाँ हैं, जिसमें से किलोग्राम द्रव्यमान मापने की मानक इकाई है। तरल पदार्थों के आयतन को लीटर या मिलीलीटर में मापते हैं। लीटर आयतन की मानक इकाई है।